हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में लेटर या एप्लीकेशन लिखने के लिए प्रश्न आता है। यह आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में टोटल चार नंबर का प्रश्न आता है। तो आप बोर्ड के एग्ज़ाम में किस प्रकार से आप लिखेंगे जिससे आपका बोर्ड एग्ज़ामिनर जो होता है टोटल चार नंबर का यदि प्रश्न है तो टोटल चार नंबर आपको दे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप सभी को एप्लीकेशन लिख के बताएंगे कि आप बोर्ड के एग्ज़ाम में किस प्रकार से एप्लीकेशन लिखेंगे। देखिए, यहाँ पे आपके दो प्रश्न होते हैं, ठीक है। इन दोनों में से कोई एक ही प्रश्न आपको करना रहता है, चाहे आप लेटर लिखें चाहे एक एप्लीकेशन लिख दें। तो यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन किस चीज़ पे पूछा है, इसका आंसर आप कैसे लिखेंगे आपको एकदम सिंपल भाषा में बताने वाले हैं। तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए और यदि ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर कीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें। देखिए यहाँ पे क्या है, देखिए यहाँ पे ऊपर वाला प्रश्न के लेटर लिखना है, तो यहाँ पे आप सभी को एप्लीकेशन बताएंगे कि एप्लीकेशन किस प्रकार से लिखा जाता है। अब देखिए एप्लीकेशन लिखना किस पे है कि write an application to the principal of your college requesting him to make your library active which is almost dead. देखिए आपको क्या लिखना है कि आपको लाइब्रेरी पे लिखना है कि आपके स्कूल में लाइब्रेरी नहीं है तो आप लाइब्रेरी खुलवाने के लिए किस प्रकार से एक प्रिंसिपल को एप्लीकेशन लिख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे देखिए आपको इस प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में कॉपी रहेगा। इस कॉपी पे आप कैसे लिखेंगे, जिस प्रकार से बता रहे हैं उसी प्रकार से लिखिएगा। पहले नंबर तो बोर्ड के एग्जाम में जैसे क्वेश्चन नंबर बाईस है तो यहाँ पे डालिएगा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आ, कौन सा आप कर रहे हैं, ओ आर अथवाला कर रहे हैं, तो यहाँ पे लिख दीजिएगा कोष्टक में ओ आर। ओ आर का मतलब अथवाला आप कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए कैसे लिखेंगे, यहाँ पे लिखिएगा एक लाइन छोड़ के एप्लीकेशन लिख दीजिए, आंसर लिख दीजिएगा। आंसर लिखने के बाद अब चलिए इसका आंसर देखिए किस प्रकार से लिखना है। अब देखिए यहाँ पे जब लिखना है तो पहले सबसे पहले एप्लीकेशन लिखते समय आपको क्या करना है कि यहाँ पे जब आंसर लिखेंगे तो यहाँ सबसे ऊपर लिख दीजिएगा एप्लीकेशन, जिससे एग्जामिनर देखे तो समझ जाए तुरंत कि आप एप्लीकेशन लिखे हैं। यहाँ पे एप्लीकेशन लिख लीजिएगा, ठीक है, एप्लीकेशन, ठीक है, एप्लीकेशन लिख दीजिएगा, जिससे एग्जामिनर तुरंत समझ जाए कि आप एप्लीकेशन लिखे हैं, ठीक है। अब यहाँ देखिए एप्लीकेशन कैसे लिखा जाता है, इसका भी तरीका होता है एप्लीकेशन लिखने का। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखिएगा टू, ठीक है, यहाँ पे कामा दीजिएगा। कामा देने के बाद ये लाइन छोड़ दिया जाता है। लाइन छोड़ने के बाद यहाँ से लिखिएगा द प्रिंसिपल, प्रिंसिपल को लिखना है तो प्रिंसिपल लिखेंगे, टू द प्रिंस, प्रिंसिपल, ठीक है, और यहाँ पे कामा दे दे दीजिएगा। फिर इसके बाद देखिए यहाँ से आप अपने कॉलेज का नाम या कोई भी एक कॉलेज का नाम यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम लिख देते हैं G C I C, G C I C inter college, G C I C inter college, college, ठीक है। यहाँ पे कामा दे दीजिएगा। यहाँ पे आप डिस्ट्रिक्ट का नाम, कोई भी डिस्ट्रिक्ट का नाम लिख सकते हैं। चलिए यहाँ पे आगरा दे देते हैं, आपको आगरा देना, आगरा, वाराणसी, ठीक है। इसके अलावा गाजीपुर में जो मिर्ज़ापुर जो लिखना, गोरखपुर लिखना चाहते हैं यहाँ पे आप लिख सकते हैं, ठीक है, आगरा की जगह पे। अब यहाँ से देखिए इसके नीचे देखिए प्रारूप, देखिए एप्लीकेशन लिखने का जिस तरह बता रहे हैं इसी प्रारूप में आपको बोर्ड के एग्जाम में एप्लीकेशन लिखना रहता है। प्रारूप सही होगा तो आपको एग्जाम में पूरा नंबर देगा। प्रारूप में आप गलती मत कीजिएगा। देखिए पहले टू लिखना रहता है, कामा करके यहाँ से लाइन छोड़ के अगले स्टेप ऐसे लिखना रहता है, फिर यहाँ पे कामा देना है, फिर जी सी आई सी अपने कॉलेज, कोई भी कॉलेज का नाम लिख दीजिएगा, यहाँ कामा कीजिएगा अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम या कोई भी डिस्ट्रिक्ट का यहाँ डाल सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि अपने डिस्ट्रिक्ट का डालेंगे, ठीक है, यहाँ कामा कर लीजिएगा। अब देखिए इसके बाद क्या करना है, यहाँ पे आप सब्जेक्ट डाल दीजिएगा, यानी किस पे आप एप्लीकेशन लिख रहे हैं, हैं? यहाँ से आप क्या कीजिएगा कि सब्जेक्ट डाल लीजिएगा, सब्जेक्ट, ठीक है। अब सब्जेक्ट देखिए किस पे है, तो सब्जेक्ट आपका क्या है कि लाइब्रेरी फॉर एप्लीकेशन, लाइब्रेरी के लिए ना, लाइब्रेरी, लाइब्रेरी, ठीक है, तो लाइब्रेरी के लिए हो गया लाइब्रेरी फॉर एप्लीकेशन, एप्लीकेशन, ठीक है, यानी जो एप्लीकेशन लिख रहे हैं लाइब्रेरी के लिए लिख रहे हैं, हो गया। अब यहाँ से देखिए आपका सब्जेक्ट भी हो गया। अब यहाँ से लिखिएगा सर, ठीक है, यहाँ से जहाँ टू लिखे इसी के सीधा में यहाँ पे लिखिएगा सर, कामा कर लीजिएगा। अब ये लाइन पूरा छोड़ दीजिएगा। लाइन छोड़ने के बाद इसी के सीधे जहाँ आया द लिखे ना, तो इसके सीधे में यहाँ से नीचे से लिखना स्टार्ट कीजिएगा मोस्ट रेस्पेक्टफुली। क्या लिखेंगे? मोस्ट रेस्पेक्टफुली। जितने सुंदर राइटिंग में लिखेंगे उतने अच्छे नंबर आपको मिलेगा, ठीक है फ्रेंड्स। रेस्पेक्टफुली कामा दीजिएगा। I beg to say that, I beg to say, इस सभी जितने भी एप्लीकेशन लिखा जाता है सब में ये चीज़ लिखा जाता है, सेम टू सेम यही चीज़ लिखा जाता है, most respectful comma I beg to say that, इतना लिख लिया जाता है, ठीक है। अब जिस चीज़ पे एप्लीकेशन लिखना उस पर लिखना, जैसे देखिए यहाँ पे क्या लिखेंगे, डियर is no is, ठीक है। अब देखिए जब यहाँ पे लाइन आपका कंप्लीट हो जाएगा, जैसे यहाँ पे लाइन कंप्लीट हो गया, तो लाइन कंप्लीट होने के बाद दूसरे लाइन में लिखना है तो आप यहाँ से सर जहाँ लिखे इसके नीचे से लिखना स्टार्ट कीजिएगा। तो there is no, there is no library, library, library is our, in our college, in our college, इस तरह लिखेंगे, कैंपस, कैंपस, ठीक है। अब देखिए यहाँ से क्या करेंगे, फुल स्टॉप हो गया। अब यहाँ से लिखेंगे तो लाइब्रेरी लिखिएगा, library, library is main, is main, library is main. देखिए जैसे यहाँ पे अभी वाक्य कंप्लीट नहीं है तो आप कहाँ से लिखेंगे, यहाँ से लिखना स्टार्ट करेंगे ना, ठीक है। Main sources says of knowledge, of knowledge, knowledge, यहाँ देखिए फुल स्टॉप कर लीजिए, ठीक है। फिर क्या करेंगे, लाइब्रेरी इज ए, मतलब लाइब्रेरी के बारे में जो कमी आपको समझ में आएगा वो यहाँ पे लिख सकते हैं। Library is very necessary, necessary for, देखिए फॉर लिख लीजिए, ठीक है। अब यहाँ से फिर लिखिएगा, यहाँ से लिखना स्टार्ट कीजिएगा, ठीक है। अभी लाइन आपको कुछ चेंज नहीं करना है ना, फॉर लिखे हैं यहाँ पे, for every college, every college, college so that, so that all student, all student, all students may be earn benefit, earn benefit, fit, benefits, ठीक है। यहाँ पे हो गया लाइन कंप्लीट। अब देखिए यहाँ पे मतलब लाइब्रेरी के बारे में, मतलब लाइब्रेरी आपके कॉलेज में ना है तो क्या आपको कमी महसूस हो रहा है वो यहाँ पे अपने शब्दों में लिख देंगे, लेकिन प्रारूप जो बताएँ ये प्रारूप आपका सही होना चाहिए। अब देखिए इसके बाद क्या करेंगे, जैसे आप लास्ट वाले वाक्य में क्या लिखा जाता है, जो अब यहाँ से जैसे फुल स्टॉप हो गया, अब जैसे आपको क्या करना लास्ट में जो लिखना रहेगा तो आप मोस्ट रिस्पेक्टफुली यहाँ से लिखना स्टार्ट कीजिए, यानी कि मोस्ट रिस्पेक्टफुली जहाँ से लिखें ये लाइन के नीचे से स्टार्ट कीजिएगा और लिखिएगा दियर फोर। ये प्रत्येक एप्लीकेशन में लिखा जाता है ना, दियर फोर, जितना एप्लीकेशन लिखेंगे लास्ट में ये लिखेंगे therefore comma I request, I request you provide provide the library the library library ठीक है, फैसिलिटी। देखिए यहाँ पे जैसे वाक्य कंप्लीट नहीं है, अब जैसे लिखना है तो आप इसके नीचे से यहाँ से लिखना स्टार्ट कीजिएगा, library facility facility in this in this season season, ठीक है। देखिए यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब देखिए इसमें दो आपको और काम करना रहता है। देखिए आप जैसे यहाँ पे लिख दे रहे हैं, लेकिन आप जब कॉपी भी लिखेंगे ना तो आप ऐसे पेज प्लाट के दूसरे पेज पे लिख लीजिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ से लिखिएगा आप, लास्ट में देखिए सबसे नीचे यहाँ पे क्या लिखना रहता है, योर्स ओबीडियंटली। क्या लिखेंगे, योर्स ओबीडियंटली, ठीक है, ओबीडियंटली मतलब आपका आज्ञाकारी, ठीक है, योर्स ओबीडियंटली। आपको अपना नाम लिखना नहीं रहता है तो यहाँ पे क्या कीजिएगा, यक्स वाई जेड कुछ भी दे सकते हैं, यक्स वाई जेड दे दीजिएगा। और लिखना होगा तो यहाँ पे क्लास लिख लीजिएगा, क्लास, ठीक है, एक्स लिख दीजिए, क्लास एक्स मतलब क्लास दस हो गया, ठीक है। और यहाँ पे इस साइड क्या करना रहता है, आपको डेट डालना रहता है, तो यहाँ पे आप अपना डेट डाल दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे डेट, जिस तारीख को आपका एग्जाम हो रहा है या कोई भी डेट डाल सकते हैं। कि इस प्रकार से पूरा डिटेल में आपको क्या करना रहता है, एक एप्लीकेशन लाइब्रेरी के बारे में आपको लिखना रहता है, ठीक है। देखिए ये जो प्रारूप है, बस प्रारूप आप बोर्ड के एग्जाम में सही रखिएगा। यदि प्रारूप सही है तो आप आसानी से लाइब्रेरी या किसी चीज़ पे फीस माफ़ी हुआ या कुछ भी हुआ उस पर आप आसानी से एप्लीकेशन लिख सकते हैं। बस प्रारूप जो पता है हर एप्लीकेशन में यही प्रारूप रहता है, प्रारूप आप ठीक रखिएगा, बीच में यदि आप थोड़ा सा आपसे मिस्टेक भी हो जाएगा तो चलेगा, लेकिन आप कोशिश कीजिएगा मिस्टेक ना हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए इस प्रकार से आप जैसे पेपर में जो एप्लीकेशन पूछता है या लेटर पूछता है तो इस प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में आपको लिखना रहेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।